Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको Simple Suit की कटिंग बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने एक ये Woolen suit का पीस लिया हुआ है जिसकी नेकलाइन ऑलरेडी बनी हुई है। तो इसकी कटिंग मैं इस बार आपको बताती हूँ इस वीडियो में। और मेरे वीडियो और चैनल से रिलेटेड सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि कपड़ा कैसे फोल्ड करना है। तो मैंने कपड़े को इस तरह से फैला के रख लिया है। ये जो है ये फ्रंट वाला पार्ट है जिसमें डिज़ाइन है, और बाकी बैक के पार्ट के लिए कपड़ा ये रहा, साइड को रखा है मैंने इस तरह से। सबसे पहले हमें इसकी लेंथ के लिए निशान लगा लेना है। तो लेंथ के लिए निशान लगाने के लिए मैं पहले इसकी नेक की जो डीपनेस है वो उसके लिए मार्किंग कर लेते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमें पहले नेक की डीपनेस ले लेनी है, फ्रंट नेक की। तो आप या तो यहाँ कोने से ले लें या ऊपर से ले लें, जैसा भी आपकी नेक लाइन का शेप है आप वैसे मेजर कर लें। तो यहाँ से मैं अपने नेक की डीपनेस के लिए निशान लगा रही हूँ। तो छः इंच की मेरी डीपनेस है नेक की, और आधा इंच का मार्जिन मैं इसमें ले रही हूँ क्योंकि ऊपर से दबने में आएगा। तो टोटल साढ़े छः इंच पे मैंने निशान लगाया है। अब इस निशान को मैं साइड को इस तरह से स्ट्रेट कर देती हूँ। और अब जो हम लेंथ के लिए निशान लगाएंगे वो इस लाइन से नीचे को हम लगाएंगे। देखिए इस लाइन से नीचे को हमें इसकी लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपकी कुर्ती की आपको रेडी नाप चाहिए आप उसमें दो इंच एक्स्ट्रा ऐड करें, क्योंकि डेढ़ इंच नीचे से दबाने के लिए हो जाएगा और आधा इंच ऊपर से दबेगा। तो टोटल दो इंच एक्स्ट्रा ऐड करना है। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में कुर्ती की रेडी नाप है 40 इंच यानी कि 40 इंच, तो मैं उसमें दो इंच एक्स्ट्रा कर रही हूँ ऐड। तो 42 इंच पे मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ्रंट पार्ट में हमारा यहाँ नेकलाइन में डिजाइन है सेंटर पे और बैक पार्ट में नहीं है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, पहले फ्रंट वाले पार्ट को कट करके अलग कर लेना है। तो ये जो निशान हमने लगाया था यहाँ से इसको कट करके हमको अलग कर लेना है फ्रंट वाले हिस्से को। अब ये जो नेक का बिल्कुल सेंटर है, देखिए कपड़े में जो डिजाइन है इसका बिल्कुल सेंटर से हमें इसको फोल्ड कर देना है कपड़े को। और ये देखिए दोनों नेक लाइन के दोनों डिजाइनों को मिलाते हुए रखना है। देखिए इस तरह से नेक का डिजाइन मिलाना है और बिल्कुल सेंटर से फोल्ड करना है। ध्यान रहे कि सेंटर से ही फोल्ड हो, क्योंकि थोड़ा सा भी टेढ़ा मेढ़ा होगा तो ये गड़बड़ हो जाएगा। अब इसको आप एक बार पिन से इस तरह से सिक्योर कर लें, पिन से जगह जगह पे पिन लगा लें ताकि ये बिल्कुल हिले ना मार्किंग के टाइम पे और नेक जो है टेढ़ा मेढ़ा ना कट जाए। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देती हूँ ताकि मेजरमेंट क्लियरली समझ आ जाए। तो ये जो ऊपर से ओपन वाला हिस्सा होगा यहाँ पर हमें आधा इंच का मार्जिन ले लेना है। तो देखिए आधा इंच पे आप चौक से इस तरह से निशान लगा लें, ये आधा इंच का मार्जिन ऊपर से दबने में आ जाएगा जब हम सिलाई करेंगे। अब यहाँ से अंदर को फोल्डेड वाली साइड से अंदर को हमें शोल्डर्स के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी आपका शोल्डर मेजरमेंट है आप यहाँ पे मार्क कर लें। तो मेरे मेजरमेंट में शोल्डर्स हैं सात इंच के, तो सेवन इंच पे मैं यहाँ पर निशान लगा रही हूँ।
अब इस पॉइंट से नीचे को हमें आर्म होल के लिए निशान लगाना है। तो जनरली जितना भी हमारा शोल्डर होता है, ये शोल्डर जितना होता है उतना ही हम आर्म होल भी लेते हैं। तो आर्म होल के लिए भी मैं यहाँ पे सात इंच पे ही निशान लगा रही हूँ। अब हमें क्या करना है, इस निशान को ऊपर स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। तो ये आर्म होल के लिए यहाँ पर निशान लग गया है। अब हमें बस्ट के लिए निशान लगाना है। तो यहाँ पर हम बस्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो जितना भी आपका बस्ट साइज है आप उसको चार से डिवाइड करें और फिर आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में बस्ट साइज है 38 इंच और 38 को चार से डिवाइड किया तो आया 9.5 इंच और आधा इंच की लूजिंग ऐड करी तो आया 10 इंच। तो यहाँ पर बस्ट के लिए मैं 10 इंच पे निशान लगा रही हूँ और इस निशान को अब हमें यहाँ पर आर्म होल वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। देखिए इस तरह से। अब कमर के लिए निशान लगाना है। तो कमर का जो निशान लगता है वो ऊपर शोल्डर वाले हिस्से से नीचे को लगभग 14 या फिर 15 इंच पे लगता है। अगर आप स्मॉल साइज की कुर्ती बना रहे हैं यानी कि बस 32 बस्ट या फिर 34 तक, तो आप 14 इंच पे निशान लगाएं। अगर आप लार्ज साइज का बना रहे हैं तो आप यहाँ पर 15 इंच पे निशान लगाएंगे। तो मैं 38 साइज का बना रही हूँ तो 15 इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ कमर के लिए। अब यहाँ पर हमें कमर के लिए निशान लगा लेना है। तो जितनी भी आपकी कमर है आप उसको चार से डिवाइड कर दें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में कमर है छत्तीस इंच की यानी कि 36 इंच की, तो उसको चार से मैंने डिवाइड किया तो आया नौ इंच और आधा इंच की लूजिंग ऐड करी तो आया 9.5 इंच। तो इस तरह से 9.5 इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ। तो ये कमर के लिए निशान लग गया। अब हमें हिप राउंड के लिए निशान लगाना है। तो वो कमर से नीचे को, देखिए कमर से नीचे को लगभग सात इंच पे होता है, तो सात इंच पे ही हम एक निशान लगाएंगे और इस निशान के यहाँ पर हमें इसके हिप का मेजरमेंट लेना है। तो जितना भी आपका हिप राउंड है आप उसको चार से डिवाइड करें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में हिप राउंड है 42 इंच, उसको मैंने चार से डिवाइड किया तो आया साढ़े दस इंच और आधा इंच की लूजिंग ऐड करी तो आया 11 इंच। तो 11 इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ इस तरह से। अब देखिए ये हिप का मेजरमेंट है और ये कमर का है और ये बस्ट का है। अब हमें इन तीनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लेना है। तीनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने के बाद अब हमें इसके बॉटम के लिए निशान लगाना है। और अगर आप यहाँ पर स्ट्रेट कुर्ती बना रहे हैं तो जितना मेजरमेंट आपका ये हिप राउंड वाला है उतना ही बॉटम का भी आएगा। लेकिन अगर आप ए शेप वाली कुर्ती बना रहे हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा ए शेप आ जाएगा। इसका जो बॉटम वाला हिस्सा है वो एक या डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे हिप राउंड से। तो मैं यहाँ पर स्ट्रेट कुर्ती बना रही हूँ तो सेम मेजरमेंट मैं यहाँ पर रख रही हूँ। तो यहाँ पर भी ग्यारह इंच पे ही मैं एक निशान लगा रही हूँ। इसके बाद हमें इन दोनों पॉइंट्स को यहाँ पर स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है।
अब हमें यहाँ पर आर्म होल के लिए निशान लगाना है, तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे जूम करके दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से आर्म होल का निशान आएगा। तो ये जो आर्म होल वाली लाइन थी इसका बिल्कुल हम सेंटर लेंगे। तो ये देखिए ये सात इंच की लाइन थी, तो साढ़े तीन इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ। एक हल्का सा निशान लगाया। अब यहाँ से एक इंच, वन इंच पे करीब इस तरह से हमें टेढ़े में निशान लगाना है और इसको मिला देना है। अब यहाँ पर हल्का सा घुमाव देते हुए हमें यहाँ पर आर्म होल का शेप बना लेना है। देखिए तो ये बैक का आर्म होल कर्व बना है। अब हमें फ्रंट का आर्म होल कर्व बनाना है। तो देखिए ये जो कोना है यहाँ पर, ये वाला कोना, इससे अंदर को आधा इंच पे मैं एक निशान लगा रही हूँ। अगर आप स्मॉल साइज का बना रहे हैं तो आप पॉइंट सेवन फाइव इंच से एक इंच तक का निशान लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप बड़े साइज का बना रहे हैं तो इसको सिर्फ आधा इंच का ही रखें, उससे ज़्यादा नहीं रखना है। अब इस पॉइंट को हमें यहाँ ऊपर स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। इसको ज्वाइन करने के बाद यहाँ पे हमें फ्रंट का आर्म होल कर्व बनाना है। तो इसी तरह से एक इंच का इस तरह से टेढ़े में हमने निशान लगाया। अब यहाँ पर हल्का सा घुमाव देते हुए फ्रंट का आर्म होल कर्व बना लेना है। तो ये फ्रंट का आर्म होल है जो डीप वाला है, और जो बाहर ब्लू वाला है ये बैक का आर्म होल कर्व है। अब यहाँ पर नेक विड्थ के लिए निशान लगाना है, तो ये फोल्डेड वाली साइड से अंदर को नेक विड्थ के लिए निशान लगा रही हूँ मैं। तो तीन इंच की मैं नेक विड्थ ले रही हूँ, तो इस तरह से यहाँ पे तीन इंच पे हमें निशान लगा लेना है। और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वो दबने में आ जाएगा। अब इसकी जो नेक की डीपनेस है वो देखिए, यहाँ पर छः इंच की मैंने ली थी, तो छः इंच की ही नेक की डीपनेस है। अब शोल्डर स्लोप के लिए निशान लगाना है। तो आपने नोटिस किया होगा कि हमारे जो शोल्डर्स होते हैं यानी कि कंधे थोड़े से नीचे को झुके हुए होते हैं, स्ट्रेट नहीं होते हैं, बिल्कुल हल्का सा नीचे को झुकाव होता है। तो वो जो कंधे नीचे को होते हैं उसको हम शोल्डर स्लोप बोलते हैं। उसके लिए निशान लगाना है। तो ये जो आर्म होल वाला लाइन है इसमें आधा इंच नीचे पे एक हम निशान लगाएंगे, आधा इंच पे, और इस निशान को यहाँ पर नेक विड्थ वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देंगे। सभी मेजरमेंट के लिए आप आधा इंच नीचे पे ही निशान लगाइएगा, उससे ज़्यादा नहीं लेना है, तो आधा इंच पे ही लेना है। तो ये देखिए ये शोल्डर स्लोप है हमारा। अब मैं आपको मार्जिन लेना बताती हूँ कि कहाँ पर आपको कितना मार्जिन लेना है। तो ये देखिए ये जो शोल्डर स्लोप है यहाँ पर हमें आधा इंच का मार्जिन लेना है, तो आधा इंच पे आप निशान लगा लीजिए। और ये जो आर्म होल है इसमें कोई मार्जिन नहीं लेना है। आप चाहें तो थोड़ा सा पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन ले सकते हैं, लेकिन अगर नहीं भी लेंगे तब भी वो चलेगा। अब बाकी का मार्जिन हमें यहाँ साइड वाले हिस्से में लेना है। तो यहाँ साइड में डेढ़ इंच का मार्जिन हमें लेते हुए चलना है। तो यहाँ पर डेढ़ इंच पे निशान लगाया, कमर वाले हिस्से में भी डेढ़ इंच पे निशान लगाया और पूरा नीचे तक हमें डेढ़ डेढ़ इंच पे यानी कि वन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगा लेना है। अब इन पॉइंट्स को हमें स्ट्रेट ज्वाइन कर लेना है।
तो ये डेढ़ इंच का मार्जिन मैंने पूरे में ले लिया है। अब जो सिलाई हम लगाएंगे वो अंदर वाली लाइन पे हम सिलाई लगाएंगे। देखिए ये डेढ़ इंच का मार्जिन इसलिए लिया है ताकि फ्यूचर में अगर आपको लूज करना हो कुर्ती तो आप लूज कर सकें, इसलिए मैंने लिया है। और सिलाई अंदर वाले में लगेगी। अब इसकी कटिंग करनी है तो देखिए शोल्डर स्लोप में आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कट किया है। अब यहाँ पर सबसे पहले हम ये बैक वाला आर्म होल कर्व कट करेंगे। देखिए फ्रंट वाले को कट नहीं करना है, बैक वाला कट करना है जो बाहर को है। देखिए ये बाहर वाले आर्म होल को हमें पहले कट करना है और बाकी नीचे वाला जो हमने एक्स्ट्रा लाइन, देखिए एक्स्ट्रा मार्जिन जो लिया था उस लाइन पे हमें इसको कट करना है। तो फ्रंट पार्ट की ये कटिंग पूरी हो चुकी है और इसकी जो ये नेकलाइन है, देखिए नेकलाइन को हमें कट नहीं करना है। नेकलाइन जब हम सिलाई करते हैं उसी समय पे हम इसको कट करते हैं, तो इसको नहीं कट करना है। अब हमें बैक वाले पार्ट की कटिंग करनी है। तो बैक वाले पार्ट का जो कपड़ा है वो प्लेन है और ये कपड़े की लेंथ है और ये कपड़े की विड्थ है। तो इसको मैंने थोड़ा सा यहाँ पर फोल्ड करके रखा हुआ है एक कोने से, और ये फोल्डेड वाली साइड है, यहाँ से ओपन वाली साइड है। देखिए ये जो फोल्ड किया है ये उतना ही करना है जितना चौड़ा हमारा फ्रंट वाला पार्ट होगा। तो फ्रंट वाले हिस्से को मैं इसके ऊपर रख के दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे मिलाते हुए रखना है और ये फोल्डेड वाली साइड फोल्डेड वाली साइड की ओर को होनी चाहिए। तो बिल्कुल फोल्डेड वाली साइड से कोने से कोना मिलाते हुए हमें इसको रखना है। अब सेम इसी मेजरमेंट पे हमें इसको कट कर लेना है। तो पहले शोल्डर स्लोप, आर्म होल और साइड का पार्ट सेम इसी तरह से कट करना है। तो बैक वाले पार्ट को भी मैंने कट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, जो बैक वाला पार्ट कट किया था उसको अलग हटा लेना है और फ्रंट वाले पार्ट को वापस से इसी तरह से बिछा के रख लेना है। अब हमें ये फ्रंट वाले पार्ट का आर्म होल कट करना है। देखिए ये जो डीप वाला आर्म होल है, अब हम इसको कट करेंगे। तो आर्म होल की कटिंग हो गई है और नेकलाइन हम कट नहीं करेंगे। अब इसको हटा के मैं वापस से बैक वाला पार्ट जो अभी हमने कट किया था उसको रख रही हूँ और यहाँ पे नेक विड्थ के लिए निशान लगा रही हूँ। गले की चौड़ाई जो तीन इंच की रखी थी यहाँ पे निशान लगाना है और गले की डीपनेस मैं साढ़े चार इंच की रख रही हूँ, तो साढ़े चार इंच पे निशान लगाया। अब यहाँ पर इसको एक बॉक्स बना लेना है हमको ताकि हम यहाँ पर अपनी नेकलाइन का राउंड शेप बना सकें और यहाँ पे राउंड शेप बना लेना है नेकलाइन के लिए। और अब आप सेम इसी मार्किंग के ऊपर कट कर सकते हैं या फिर आप आधा इंच का मार्जिन लेके भी कट कर सकते हैं। तो ये कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो स्लीव्स की कटिंग के लिए मैंने बचा हुआ कपड़ा लिया है। तो ये कपड़े की विड्थ है और ये कपड़े की लेंथ है। तो जो स्लीव की कटिंग होती है वो विड्थ वाइज होती है। हमें ऐसा नहीं करना है कि हम इसको इस तरह से लेंथ वाइज फोल्ड कर दिया और कट कर दिया, ऐसे नहीं कटिंग होगी। इसको हमें विड्थ वाइज फोल्ड करना है, यानी कि इस तरह से देखिए हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगाएंगे। लेकिन इस तरह से फोल्ड करने पे कपड़ा कम हो जा रहा है, तो यहाँ पर मैं जॉइंट लगाने वाली हूँ। अगर आपका कपड़ा ज्यादा बचता है तो आप सेम ले सकते हैं, नहीं तो मैं ये बचे हुए कपड़े से यहाँ पर जॉइंट लगा रही हूँ।
तो इसको मैं साइड करती हूँ। तो दूसरे कपड़े को इस तरह से यहाँ पे साइड में रखना है और फिर एक दूसरे के ऊपर हमें इस तरह से मिलाते हुए रखना है और यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इसमें सिलाई लगा दी है और अब ये यहाँ पर इस तरह से ज्वाइन हो चुका है। अब हमारे कपड़े की जो विड्थ है वो यहाँ पे बढ़ गई है, तो मैं इसको वापस से इसी तरह से एक बार विड्थ वाइज फोल्ड कर रही हूँ और इस विड्थ वाइज फोल्ड करने के बाद इसको हमें एक बार और लेंथ वाइज फोल्ड करना है इस तरह से। देखिए अब आप देख सकते हैं कपड़ा जो है वो यहाँ पर चार फोल्ड में रखा हुआ है और दोनों स्लीव्स एक साथ यहाँ पे कटिंग होगी। यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है हमारी। अब इसकी लेंथ के लिए निशान लगाना है, तो यहाँ से नीचे को लेंथ के लिए निशान लगाएंगे। तो स्लीव की रेडी लेंथ है 18 इंच यानी कि 18 इंच और 1 इंच का मार्जिन यहाँ नीचे दबाने के लिए आएगा जो हम डबल फोल्ड करेंगे और आधा इंच का मार्जिन ऊपर से दबता है शोल्डर वाले हिस्से से, तो आधा इंच का मार्जिन और ले लिया। तो यहाँ पर मैं इसको स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दे रही हूँ। तो ये स्लीव की लेंथ हो गई। अब यहाँ से ये जो सिलाई वाली जहाँ से साइड है, देखिए जहाँ हमने सिलाई लगा के जॉइंट लगाया है, यहाँ से अंदर को हमें इसकी चौड़ाई के लिए निशान लगाना है, विड्थ के लिए। जितना भी आर्म होल आपने कुर्ती की कटिंग के टाइम पे लिया था उसमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो मैंने सात इंच का आर्म होल लिया था, तो मैं यहाँ पर आठ इंच पे निशान लगा रही हूँ। और अब हमें क्या करना है, ये जो निशान आया हुआ है यहाँ से नीचे को तीन इंच पे एक निशान लगाना है। लगभग सभी मेजरमेंट के लिए तीन इंच पे ही हम निशान लगाते हैं। अब इस पॉइंट को यहाँ ऊपर फोल्डेड वाली साइड में हमें स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब ये जो लाइन हमने खींची है इसके बिल्कुल बीच में ऊपर को हमें आधा इंच पे एक निशान लगा लेना है और यहाँ पर हल्का सा घुमाव देते हुए इसको ज्वाइन करना है। देखिए इस तरह से। तो ये बैक का आर्म होल कर्व हमने बनाया अभी। अब फ्रंट के आर्म होल कर्व के लिए ये जो लाइन है इसका बिल्कुल सेंटर पे हमें एक निशान लगा लेना है और निशान लगाने के बाद यहाँ ऊपर से घुमाव लेते हुए आना है और इस पॉइंट से हमें नीचे को यहाँ पर भी इस तरह से घुमाव दे देना है। देखिए देखिए ऊपर से घुमाव लेते हुए आए, सेंटर पॉइंट से नीचे को लाए और यहाँ साइड में ज्वाइन कर दिया। अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड से कलाई जो हमारा ये देखिए कलाई है, इसकी गोलाई आप मेजर करने की आपको कितना रखना है तो यहाँ पर निशान लगा लीजिए। तो मेरे उसमें ये पाँच इंच की आ रही है, तो पाँच इंच पे मैंने निशान लगाया और इसको हमें ऊपर यहाँ पर स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ साइड में डेढ़ इंच का मार्जिन हमें लेना है, 1.5 इंच का। दोनों तरफ पे हमें निशान लगा लेना है और दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देना है। और ये जो यहाँ साइड वाला पॉइंट है इसको बाहर को स्ट्रेट ज्वाइन कर देना है इस तरह से। अब इसकी कटिंग करनी है तो सबसे पहले हम ये बैक वाले आर्म होल कर्व को कट करेंगे, फ्रंट को कट नहीं करना है। तो इस तरह से पहले बैक वाले आर्म होल को कट किया और साइड में हमें जो ये मार्जिन है इसके ऊपर कट कर देना है।
अब हमें क्या करना है, ये स्लीव को ओपन करके रखना है और यहाँ पे बीच में आप देख सकते हैं जॉइंट आया हुआ है। आप चाहें तो यहाँ पर पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो ये वाली स्लीव को भी ओपन करके रखना है, इसके ऊपर दूसरी वाली स्लीव को रखना है हमने ओपन करके ही। और यहाँ पे ध्यान रहे कि दोनों की सीधी तरफ एक दूसरे की ओर मुंह करते हुए होनी चाहिए। और अब हमें क्या करना है, इसको बिल्कुल कोने से मिलाते हुए रखना है। और ये जो फ्रंट वाला आर्म होल कर्व है, अब हमें इसको कट करना है। तो फ्रंट वाला आर्म होल कर्व सिर्फ एक साइड पे ही कट होगा। तो ये बैक का आर्म होल कर्व है और ये फ्रंट वाला आर्म होल कर्व है। तो ये कटिंग हमारी दोनों स्लीव की कंप्लीट हो चुकी है।